मोदी इंशाअल्लाह हम ये जंग लड़ेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV. मैं हूँ आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य। संयुक्त राष्ट्र महासभा को आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। मोदी का यूएन में ये दूसरा भाषण होगा। पाकिस्तान का नाम लिए बिना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संयुक्त राष्ट्र के मंच से दुनिया को आतंकवाद, विश्व शांति जैसे अहम मुद्दों पर संदेश दे सकते हैं। नरेंद्र मोदी आतंकवाद के खिलाफ पाकिस्तान को इस वैश्विक मंच से चेतावनी भी दे सकते हैं। ये पहला मौका नहीं है जब संयुक्त राष्ट्र महासभा में भारत पाकिस्तान के प्रमुख आमने सामने होंगे। इससे पहले भी ऐसा कई बार हो चुका है। इस मंच का इस्तेमाल पाकिस्तान ने पहले भी कश्मीर का राग अलापने के लिए किया है और हर बार हर बार भारत ने उसे मुंहतोड़ जवाब दिया है। लेकिन अब सवाल उठता है कि आखिरकार आतंकवाद पर बातें कब तक? आतंकिस्तान का असली चेहरा कब पहचानेंगे trump? क्या भारत को अकेले तोड़नी पड़ेगी आतंक की कमर? इन्हीं सवालों के जवाब आज हम तलाशेंगे अपने खास शो यूएन में कड़ा प्रहार में। लेकिन चलिए सबसे पहले नजर डाल लेते हैं एक रिपोर्ट पर।
मोदी इंशाअल्लाह हम ये जंग लड़ेंगे। ये जंग जारी है। मोदी इंशाअल्लाह हम ये जंग लड़ेंगे।
हाफिज साहब के साथ चलोगे?
आतंक, आतंकी, आतंकवाद, जब जब जिक्र होता है तो पाकिस्तान और इमरान का नाम उसके साथ खुद ब खुद जुड़ जाता है, क्योंकि आतंक का गढ़ नापाक पाकिस्तान ही है। लेकिन आतंकवाद के खात्मे और पाकिस्तान की आतंकी फैक्ट्री को खत्म करने के लिए भारत की कोशिशें दुनिया बखूबी जानने लगी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाकिस्तान द्वारा पैदा किए गए आतंकवाद को खत्म करने की जीतोड़ कोशिश कर रहे हैं। दुनिया भर में पाकिस्तान को अलग थलग करने और उसकी पोल खोलने की रणनीति अपना असर भी दिखा रही है। लेकिन पाकिस्तान के नालायक पीएम इमरान खान के एक बयान ने उसकी सच्चाई के साथ ही अमेरिका की नीयत पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं।
The Pakistani army, ISI trained Al-Qaeda and all these groups to fight uh, in Afghanistan. There were always links between Pakistan. There had to be links because they trained them.
Imran के बयान से साफ हो जाता है कि अमेरिका के हाथ रखने से ही जिहाद के नाम पर आतंकवाद को बढ़ावा मिला है।
लेकिन अब सबने उसका साथ छोड़ दिया। दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क अमेरिका अपना रुख बदल रहा है। हालाँकि पाकिस्तान का उसके सामने रोना रोने पर अमेरिका मध्यस्थता का मरहम लगाता रहा है।
Prime Minister Modi to give, and I think he gave that loud and clear on the other day when we were together. He gave a pretty loud message, and I'm sure he'll be able to handle that situation. Yes, sir. Go ahead.
वैसे तो अमेरिकी राष्ट्रपति trump आतंकवाद के खिलाफ लड़ने की बात करते रहते हैं, लेकिन आतंकवाद के पनाहगार पाकिस्तान को मध्यस्थता के लिए बोलकर जता भी देते हैं कि वो आतंकवाद के खिलाफ कितने गंभीर हैं। Bureau report, R nine TV. आज यूएन में कड़ा प्रहार होगा। ऐसे में आर नाइन टीवी ये सवाल उठाता है कि आतंकवाद पर बातें आखिरकार कब तक, आतंकिस्तान का असली चेहरा कब पहचानेंगे डोनाल्ड trump? भारत को क्या अकेले तोड़नी पड़ेगी आतंक की कमर? ये वो अहम सवाल हैं जो आज आर नाइन टीवी उठा रहा है, क्योंकि आज यूएन में कड़ा प्रहार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देखने को मिल सकता है। तो चलिए इन्हीं सवालों के जवाब आज हम तलाशेंगे। हमारे साथ तमाम जो पैनलिस्ट है वो मौजूद है, उनसे इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। अनिरुद्ध शर्मा बीजेपी के नेता इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। एसके दत्ता अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। प्रेम कुमार जी पॉलिटिकल एनालिस्ट इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और Gopal Singh defence expert retired colonel इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तमाम गेस्ट का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले एसके दत्ता जी आपके पास आना चाहूंगी। आज जब यूएन में संबोधन देंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उम्मीद जताई जा रही है कि आतंकवाद का मुद्दा फिर से उठेगा और इस पर एक बार फिर से पाकिस्तान का बिना नाम लिए शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसे दो टूक शब्दों में बताएंगे कि आखिरकार भारत क्या चाहता है और आतंकवाद पर नकेल कसनी ही पड़ेगी। लेकिन क्या लगता है बातें आखिरकार कब तक चलेंगी? क्या अब मौका नहीं आ गया है कि पूरा देश एकजुट हो जाए और इसे जड़ से उखाड़ने के लिए सभी देश साथ में आए?
नहीं, बेशक सारे देशों को साथ में आने की बहुत आवश्यकता है और ये प्राथमिकता भी होनी चाहिए। आतंकवाद पे जैसे माननीय प्रधानमंत्री जी हमेशा कहते हैं कि गुड टेररिस्ट और बैड टेररिस्ट नहीं हो सकता है और ना ही होना चाहिए। मतलब कि दूसरे देश पे अगर आतंकवादी संगठन अगर प्रहार कर रहे हैं तो वो तो जब तक मतलब कि खुद के देश में प्रहार अगर ना हो तो तब तक तो वो अच्छे टेररिस्ट होते हैं। खुद के देश में जब प्रहार होते हैं आतंकवादियों के दौरान तो फिर वो बैड टेररिस्ट हो जाता है। इनडायरेक्टली मैं अमेरिका की तरफ इशारा कर रहा हूँ। अमेरिका का जो हमेशा एक रुख रहा है आतंकवाद को लेके कि जब तक दूसरे देशों पे अगर प्रहार हो रहा है या फिर दूसरे देश अगर जूझ रहे हैं तो वो अमेरिका की चिंता की विषय नहीं है। पर सितंबर इलेवेंथ के बाद ये सारी चीजें बदला है और मैं मानता हूँ कि आज के डेट में अभी हाल ही में जो हाउडी modi पे जो शिखर वार्ता हुआ था भारत के प्रधानमंत्री और आपके अमेरिका के राष्ट्रपति के बीच में, वहाँ पे जिस तरह से अमेरिका के राष्ट्रपति ने, trump साहब ने जिस तरह से क्लियर शब्द में कहा है कि इस कट्टर इस्लामिक टेररिज्म के विरोध सबको लामबंद होके लड़ने की आवश्यकता है और अमेरिका इस चीज पे भारत का पूरा साथ देगी और साथ है, तो ये कहीं ना कहीं पे ये एक डायरेक्शन दर्शाता है अमेरिका के तब्दील वाले सोच को लेके। और शायद आज के डेट में अमेरिका खुद भी समझती है कि अगर विश्व में अगर एक उसका खुद का वर्चस्व भी अगर बना के रखना है और उसके साथ साथ विश्व में अगर शांति अगर कायम करनी है तो आतंकवाद को जड़ से उठा के और मिटा के फेंकना बहुत आवश्यकता है। माननीय नरेंद्र मोदी जी ने कई बार उल्लेख कर चुका है और मैं समझता हूं कि आज भी संयुक्त राष्ट्र के पटल पे जरूर माननीय प्रधानमंत्री जी ये बात रखेंगे कि अब और इस पे आतंकवाद के विषय पे बातचीत नहीं हो सकती है, इस पे निर्णायक लड़ाई लड़ने की आवश्यकता है और इसको जड़ से उठा के फेंकने की जरूरत है। पूरे दुनिया के तमाम जितने सारे देश हैं, मैं समझता हूं कि कहीं ना कहीं पे आतंकवाद के मुद्दे पे लामबंद हो रहे हैं और कैसे इसको खत्म किया जाए उस सोच की तरफ लामबंद हो रहे हैं।
लेकिन लेकिन दत्ता साहब सिर्फ बातें ही हो रही हैं। सवाल तो यही आज हमारा है कि आखिरकार ये सिर्फ बातें ही कब तक होती रहेंगी? प्रेम जी कितना इत्तेफाक रहते हैं? हालाँकि दत्ता साहब सही कह रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखने को मिला है कि अमेरिका ने अपने तरीके से इसका इस्तेमाल किया है। गुड और बैड टेररिज्म प्रधानमंत्री को कहना पड़ा और ये कई बार रिपीट कर चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लेकिन बार बार सिर्फ बातें, आखिरकार कब तक?
निश्चित रूप से मैं दत्ता जी की इस बात से पूरी तरह से सहमत हूँ कि अमेरिका का आतंकवाद को लेकर के जो रवैया रहा है वो अपने स्वार्थ के अनुकूल रहा है। आज जब दुनिया में परिस्थिति बदली है तो अमेरिका को ने एक अलग स्टैंड लिया है और इसमें एक उल्लेखनीय बात ज़रूर है कि अमेरिका की अंदरूनी राजनीति, भारत की अंदरूनी राजनीति और यहाँ तक कि इजराइल की भी अंदरूनी राजनीति, तीनों की अंदरूनी राजनीति में इस्लामिक कट्टरवाद जो वर्ड है बहुत फेवरेबल है सत्ताधारी दल के लिए। लेकिन मेरा मानना है जी हाँ, मेरा मानना है कि आतंकवाद को जैसे ही हम इस्लामिक कट्टरवाद बोलते हैं, जी
आप बीजेपी पर आरोप लगा रहे हैं प्रेम जी, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नहीं बोला था प्रेम जी, ये जो शब्द है इस्लामिक आतंकवाद, ये प्रधानमंत्री के शब्द नहीं है।
हैं, बिल्कुल हैं, बिल्कुल प्रधानमंत्री जी ने बार बार कहा है, अमेरिका में भी कहा है और trump जी ने भी कहा है इस्लामिक आतंकवाद का।
कैसे आप कहेंगे सर? उसके बाद ही तुरंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था।
मेरा मानना है, मेरा मानना है, मेरा मानना है कि जब आतंकवाद के खिलाफ हम लड़ाई लड़ते हैं तो जैसे ही उसको हम इस्लामिक या इस तरह के शब्द मजहब से जोड़ते हैं, वैसे ही ये लड़ाई कमजोर पड़ने लगती है। आतंक
छब्बीस ग्यारह नाइन इलेवन को लेकर कह सकते हैं प्रेम जी, लेकिन आप सीधे तौर पे कह रहे हैं कि बीजेपी अब इस्लामिक आतंकवाद का मुद्दा उठा रही है, आप सीधे तौर पर आरोप लगा रहे हैं।
हाँ, इनको सूट करता है, तीनों को सूट करता है। मैंने तीनों राष्ट्राध्यक्ष का नाम लिया है जी, तो उस हिसाब से ये एक है।
अनिरुद्ध जी सुन रहे हैं।
मैं कंपेयर करना चाहता हूं 2014, आज 27 सितंबर है और 27 सितंबर 2014 को ही नरेंद्र मोदी जी ने यूएन में भाषण दिया था पांच साल पहले, और आज फिर दूसरी बार देंगे।
जी जी जी, उस वक्त भी आतंकवाद पे बोला था,
दोनों स्थितियां और परिस्थितियों में जो फर्क है, उस समय नरेंद्र मोदी जी एक उम्मीद के साथ में बोल रहे थे। वो वो समय था जब उन्होंने अपने प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में उन्होंने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को बुलाया था, और आज वो समय जब हमने नहीं बुलाया है, है ना। तो ये जो परिस्थिति है, इस दौरान की बहुत सारी घटनाएं हैं जी।
लेकिन उस वक्त भी उस वक्त भी नवाज शरीफ तत्कालीन प्रधानमंत्री ने वही राग अलापा था प्रेम जी।
हाँ बिल वो मैं कम मैं मैं उस चीज का कंपेयर कर रहा हूं कि इस दौरान बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं घटी हैं और आज हमारी स्थिति जो है वो पाकिस्तान पर बहुत जबरदस्त तरीके से आक्रामक है और हम उसमें लीड ले चुके हैं।
कश्मीर मुद्दा आज 2019 हो गया, वही कश्मीर मुद्दा राग अलापेंगे जी।
तो तब जो हाँ, बुराई बिल्कुल नहीं है, जो
तो इसमें बुराई कहाँ है? लेकिन आप इसको जोड़ रहे हैं कि बीजेपी इनकैश कराना चाह रही है, इस्लामिक आतंकवाद का मुद्दा जो है बीजेपी उठा रही है,
नहीं, मैंने बुराई की, मैंने दोनों पक्ष रखा, रखने की कोशिश की है। एक तो है कि ये टर्म जैसे हम बोलते हैं वैसे आतंकवाद के खिलाफ ग्लोबल लड़ाई जो है वो कमजोर हो जाती है, ये बात मेरा गौर किया जाए और गौर की जाए। और दूसरी बात ये है कि हमने पाकिस्तान के खिलाफ जो लड़ाई होनी चाहिए आतंकवाद को लेकर के, हम जो उनको जिम्मेदार ठहराते रहते और अमेरिका बचाव करता रहा था, आज पाकिस्तान अपने मुंह से कबूल कर रहा है कि वो उसने आतंकियों को बढ़ावा दिया, तैनात किया और ट्रेन किया।
इसीलिए तो हमारा सवाल है सर कि आखिरकार trump कब तक कब तक चेहरा नहीं पहचानेंगे पाकिस्तान।
आप देखिए, आतंकी आतंकियों के आका, आतंकियों के आका इमरान खान, पाकिस्तान, इमरान खान नहीं पाकिस्तान, और पाकिस्तान के आका अमेरिका, और आज हम अमेरिका से मिलकर के आतंकवाद से लड़ाई की बात करें, ये जो है इस ये संदेहास्पद बात है।
दत्ता साहब कुछ बोलना चाह रहे हैं, कुछ ऐड करना चाह
मैं समझता हूं कि ये बेशक सही नहीं होता है कि किसी मजहब के साथ आतंकवादियों को जोड़ा जाए, पर दुर्भाग्यपूर्ण कहना पड़ता है अगर सारे आतंकवादी अगर उस मजहब के साथ जुड़े हुए हैं तो कहीं ना कहीं पे ये शब्द अनुकूल होता है।
बिल्कुल
इस्लामिक टेररिज्म बिना सोचे समझे ये शब्द अंतर्राष्ट्रीय डिप्लोमेसी पे या फिर अंतर्राष्ट्रीय पटल पे नहीं आया है, इसलिए आया है कि तमाम जितने सारे आतंकवादी संगठन है वो संगठन के जितने सारे आका हैं या फिर जितने सारे लश्कर हैं वो कहीं ना कहीं पे इस्लाम से जुड़े हुए हैं।
लेकिन दत्ता जी सवाल तो ये उठता है जी, बिल्कुल उठता है जी,
मुझे खत्म करने दीजिएगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान जो आतंकवाद की जननी है, जहां से आतंकवाद पनपता है, फैलता है पूरे दुनिया में एज ए पॉलिटिकल इस्लाम के हिसाब से, एज ए पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के इस्लाम हिसाब से, वो कहीं ना कहीं पे पाकिस्तान क्या है, Pakistan Islamic Republic of Pakistan है और वहाँ से तमाम जितने सारे आतंकवादी संगठन है वो कहीं ना कहीं पे उस मजहब के साथ जुड़े हुए हैं, तो इस चीज को इनकार नहीं कर सकते हैं।
अमेरिका ने भी तो इस्तेमाल किया सर, अमेरिका ने भी तो इस्तेमाल किया।
जहाँ आपकी सवाल की जहाँ बात आती है कि अमेरिका ने इस्तेमाल किया है, मैं मानता हूँ कि अमेरिका ने बेशक इस्तेमाल किया है, अमेरिका ने अफगानिस्तान का भी इस्तेमाल किया है, पाकिस्तान का भी इस्तेमाल किया है। जब सोवियत यूनियन जब था उस समय उनको सूट करता था ये चीज।
तो ऐसे में दत्ता साहब तो सवाल तो यही उठता है, बिल्कुल जब सूट करता था तब वो पाकिस्तान के साथ थे, जब सूट नहीं करने लगा अफगानिस्तान में उनकी दाल गल गई तब उसको जिहादियों को आतंकवादी करार दे
मे, मेरा
नहीं तो
दिया जाता है।
प्रश्न मेरा अगर एक प्रश्न लेना चाहें
आज हमें उस सिचुएशन के हिसाब से हमें अपनी चीजों को जोड़ने की आवश्यकता है ना,
प्रेम जी
अगर एक प्रश्न आप
हमें अपने तारों को
जी,
लेना चाहें।
जोड़ने की जरूरत है। वो आज आज अगर सिचुएशन अगर अनुकूल हो रहा है अमेरिका के साथ तार जोड़ के इस चीज को खत्म करने के लिए, तो वो जरूरत है।
लेकिन फिर तो हम फिर तो हमारी कूटनीति अलग होनी चाहिए सर। हम अमेरिका हम अमेरिका पे फिर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, भारत ये अकेली लड़ाई लड़ेगा
और सबसे बड़ी बात है कि चीन, सबसे बड़ी बात है कि चीन आज के डेट में आतंकवाद के मुद्दे पे भारत का साथ नहीं देगा। ये एक ऐतिहासिक सच्चाई है, क्योंकि उसका सारा स्टेक पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ है।
सर। तो चीन के पास तो हम जा नहीं रहे हैं, चीन के साथ तो हम जा नहीं रहे, हम तो अमेरिका से अपनी दोस्ती बता रहे हैं।
नो, तो इसलिए हमें अमेरिका के साथ जाना ही पड़ेगा इस मुद्दे पे।
अनिरुद्ध जी, अनिरुद्ध जी सीधे तौर पर प्रेम जी आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी को सूट करता है, इसलिए इस्लामिक आतंकवाद का जो ये मुद्दा है ये उठाया गया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी सपोर्ट में नजर आए। सूट करता है इसीलिए ले लिया इस शब्द को।
देखिए श्वेता जी, उनकी बात का जवाब दूँगा, लेकिन मैं प्रारंभ करूँ, ये मेरा प्रारंभिक वक्तव्य है कि आतंकवाद के खिलाफ अगर दुनिया में किसी ने मुखर आवाज कर कर उठाई है तो उसका नाम है नरेंद्र मोदी। और केवल यूनाइटेड नेशन के मंच पर नहीं, जब भी कोई मंच मिला और जहाँ भी प्रधानमंत्री जी गए, प्रधानमंत्री जी ने स्पष्ट रूप से आतंकवाद की भर्त्सना की, आतंकवाद की आलोचना की है। अमेरिका जाते तो अमेरिका में भी यही बोलते हैं, रूस जाते तो रूस में भी यही बोलते हैं, जर्मनी में भी यही बोलते हैं।
लेकिन अमेरिका तो कह देता आप सक्षम हैं।
एक मिनट श्वेता जी, मुझे बोलने दो।
नहीं अनिरुद्ध जी, सवाल उठेंगे, आप ये जरूर कहेंगे, आप ये जरूर कहेंगे, कोई डिनाई नहीं करेगा सर।
नहीं नहीं, उठाए उठाइए, आपका काम है सवाल उठाना और जवाब देना मेरा काम है। प्लीज देखिए, आप मुझे मेरा, आप, आप मेरे प्रारंभिक वक्तव्य को तोड़ रही हैं, प्लीज प्लीज आप मुझे बोलने दीजिए, प्लीज।
यहाँ तमाम बैठे गेस्ट ना मैं डिनाई नहीं कर। अनिरुद्ध जी, अनिरुद्ध जी सवाल नहीं, नहीं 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 नहीं, सवाल, सवाल का जवाब नहीं सर, नहीं सर, सवाल का जवाब दीजिए।
नहीं, सवाल तो बहुत उठेंगे, सवाल तो इतने उठेंगे कि अभी गुड और बेस्ट आतंकवाद की चर्चा हो रही थी और, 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 और प्रेम जी, प्रेम जी जैसे लोग जो पत्रकार हैं, जो समझदार हैं,
सवाल उठेंगे कि उस अमेरिका के दरवाजे पर, उस अमेरिका के दरवाजे को आप खटखटा रहे हैं, जो अमेरिका पाकिस्तान का साथ देता है, उस अमेरिका के दरवाजे पर आप खटखटा। अनिरुद्ध जी, अनिरुद्ध जी सवाल सुन लीजिए, अनिरुद्ध जी सवाल सुन लीजिए।
बोलिए, आप सुनिए, सुनाइए।
सवाल उठेगा कि आप अमेरिका के दरवाजे पर खटखटा रहे हैं, आप इतनी यारी दोस्ती दिखा रहे हैं, वही अमेरिका जिसने पाकिस्तान का इस्तेमाल किया अपने फायदे के लिए, वही अमेरिका जो कहीं ना कहीं छूट देता है पाकिस्तान को। एक तरफ़ जब भारत के प्रधानमंत्री के साथ होता है तो आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई की बात करता है, दूसरी तरफ़ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री से मिलता है तो फिर उनकी भी कहीं ना कहीं पीठ थपथपाता है और उन्हें भी सहानुभूति देता है। मध्यस्थता की बार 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 अमेरिका खुद कर रहा है, बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार भी मध्यस्थता की बात अमेरिका से नहीं की। फिर क्यों बीच में ये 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 सहानुभूति है ना प्रधानमंत्री पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के लिए, अमेरिका की?
कोई सहानुभूति नहीं है, सीधा सीधा संदेश दिया है। एनआरजी में पचास हज़ार लोग थे और सारा विश्व देख रहा था। क्या कहा प्रधानमंत्री जी ने? प्रधानमंत्री जी ने कहा, चाहे 26 ग्यारह हो, चाहे 19 ग्यारह हो, उसके अपराधी कहाँ मिलते हैं?
नौ ग्यारह सर।
पाकिस्तान में मिलते हैं। ये किसका सबक है? ये अमेरिका को भी सबक है। ध्यान कर लीजिए, ये एक एक शब्द प्रधानमंत्री का आपने सुना होगा और सारे देश ने, सारे विश्व ने सुना है। और सीधा सीधा अमेरिका को ये कहा है, अमेरिका को संदेश दिया है कि आपके यहाँ अगर जो टेररिस्ट पैदा हुए, आक्रमणकारी हुए हैं, तो सबकी जो जननी है वो पाकिस्तान है।
प्रधानमंत्री पे कौन डाउट कर रहा है सर? और उसके बाद जब प्रधानमंत्री, जब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री से मुलाकात होती है डोनाल्ड trump की, तो फिर से मुद्दा उठ जाता है मध्यस्थता का कि भारत चाहेगा तो मध्यस्थता करेंगे।
ऐसा सीधा बोलने वाला कौन है? देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है।
क्यों बार बार छठी बार बोल चुके हैं डोनाल्ड trump, छठी बार बोला है अनिरुद्ध जी, तो हम क्यों मुँह ताकते हैं अमेरिका का जब अकेले लड़ाई लड़नी है?
अरे ये भी तो कहा डोनाल्ड trump ने, आपने एक वक्तव्य तो बता दिया, दूसरा वक्तव्य आप बता नहीं रहे। डोनाल्ड trump ने यह भी कहा, बिना भारत की सहमति के कोई मध्यस्थता नहीं होगी।
वही तो बात कह रही हूँ सर।
बड़ा सीधा सीधा कहा है, जरा उसको भी बताइए, उसको भी बताइए आप।
सर क्यों उठी, क्यों उठी मध्यस्थता की बात, क्यों उठी प्रेम जी?
जी देखिए,
सीधा स्पष्ट रूप से कहा है, बिना भारत की सहमति के कोई मध्यस्थता अमेरिका नहीं करेगा, trump नहीं करेगा।
अरे सर मध्यस्थता की बात क्यों उठ रही है? भारत तो ये मुद्दा उठा ही नहीं रहा है, पाकिस्तान राग अलाप रहा है, फिर आप बार बार छठी बार आपको बोलने की जरूरत क्यों आन पड़ी?
नहीं नहीं,
मैं
सहानुभूति
पाकिस्तान जाकर,
मैं
दिखा रहे हैं आप।
पाकिस्तान जाकर गिड़गिड़ाता है,
क्या बात कर रहे हैं सर, क्या बात कर रहे
मैं
अमेरिका के
हैं
अनिरुद्ध जी को याद
सामने
प्रेम जी?
दिलाना चाहता हूँ।
गिड़गिड़ाता है और उसके सामने झुझलाता है, तो
मैं अन,
सुन लीजिए सर।
उसको थोड़ा सा टॉफी खिलाने के रूप में अगर trump बोल
अनिरुद्ध जी
जी प्रेम जी बोलिए।
रहे हैं तो बोले, वो उनकी नीति है।
जी जी मैं अनिरुद्ध मैं अनिरुद्ध जी को याद दिलाना चाहता हूँ कि आतंकवाद के खिलाफ जो सबसे मजबूत आवाज आपने नरेंद्र मोदी जी की कही है, आप अपने नेता अटल बिहारी वाजपेयी जी को भूल गए हैं, जिन्होंने आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ते हुए आपने देखा करगिल की जीत दिलाई देश को, उसको आप भुला रहे हैं। आप तारीफ करिए, लेकिन ऐसी तारीफ न करिए कि अपने ही नेता के योगदान को कमतर कर दिखाएँ। दूसरी बात है, आप देखिए, नरेंद्र trump ने निश्चित रूप से नरेंद्र मोदी जी के भाषण की तारीफ की, लेकिन जैसे ही इमरान खान के साथ वो मिलने गए, उन्होंने मोदी जी के भाषण को आक्रामक भाषण करार दिया है। इसको भी और आप गौर कीजिए कि कैसे वो रंग बदलते हैं। जब इमरान खान के साथ बैठते हैं तो उनका अलग रंग हो जाता है, हमारे मोदी जी के साथ बैठते हैं तो उनका रंग अलग होता है।
क्यों?
तो इसको
क्यों? क्योंकि हम लोग मजबूती से अपना विषय रख रहे हैं। पहली बार बेबाक होकर विषय रखा जा रहा है और सबको आईना दिखाया जा रहा है, अमेरिका को भी आईना दिखाया जा रहा है कि तेरे यहाँ भी जो टेररिस्ट हैं ये वही उसी धरती की पैदावार हैं जिस धरती के लिए तू खड़ा रहा है। उसको बता रहे हैं, उसको आईना दिखा रहे हैं।
नहीं, इतनी जिस मजबूती से आप जिस मजबूती से आप trump के बारे में बोल रहे हैं, उस मजबूती से अगर trump के बारे में भारत की ओर से बोला जाए, प्रधानमंत्री जी की ओर से बोला जाए तो बिल्कुल welcome होना चाहिए, लेकिन वो नहीं है, वो स्थिति नहीं है अनिरुद्ध जी, मानिए आप।
ये है नरेंद्र मोदी। और आप जो कह रहे हैं, देखिए देखिए अटल जी का भारतीय राजनीति में अपना अलग स्थान है, वो भी सम्माननीय है, वो भी सम्माननीय है, लेकिन आज परिस्थितियाँ बदली हैं। 370 धारा हटाने का संकल्प लेकर और उसको उसको नेस्तनाबूद करने का काम किसने किया? अमित शाह जी ने और नरेंद्र मोदी ने किया है।
एस के दत्ता जी कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं, बोलिए सर।
देखिए, जहाँ बात आती है कि trump ने इमरान खान के सामने माननीय प्रधानमंत्री जी को लेके क्या कहा, वो उन्होंने बेशक कहा ये बात कि बहुत ही ज्यादा जुझारू और आक्रामक थे माननीय प्रधानमंत्री जी, पर इसके साथ साथ प्रेम जी इस चीज को भी ऐड कीजिए कि वहाँ पे जो उनचास हजार लोग जो शामिल थे हुस्टन, हुस्टन पे उस, उस स्टेडियम में, सबने स्टैंडिंग ओवेशन दिया है माननीय प्रधानमंत्री जी की इस बात को।
आक्रामक,
तो कहीं ना कहीं पे trump ने इनडायरेक्टली समर्थन दिया है मोदी के, माननीय मोदी जी के बातों का, ये कहते हुए कि आज के डेट में हिंदुस्तान के, चाहे भारत के अंदर जितने नागरिक हो या फिर दुनिया के विश्व के पटल पे जितने सारे पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन के लोग हो, सब के सब प्रधानमंत्री के नीतियों के साथ जुड़े हुए हैं और इसको समझने की
ये नहीं, ये आपका इंटरप्रिटेशन है,
लेकिन लेकिन
और प्रेम जी नहीं नहीं,
आवश्यकता है।
लेकिन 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 सवाल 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 उठता है, सवाल उठता है दत्ता साहब, अरे दत्ता साहब ये सब जानता है, ये
इसके साथ साथ जिस तरह से पाकिस्तान के जर्नलिस्टों को जिस तरह से उन्होंने अपमानित किया है अमेरिका के राष्ट्रपति, वो
ये
सब कोई
भी
कोई अच्छी बात
जानता है, हम
कहीं ना कहीं पे देखने की
नहीं है दत्ता जी।
सवाल इसीलिए कर रहे हैं,
आवश्यकता है।
कल को वो हमारा भी इस्तेमाल करके हमें
हम सवाल इसीलिए कर रहे हैं।
श्वेता जी, श्वेता
यूज एंड थ्रो करेंगे, कल को वो
दत्ता साहब
जी,
हमारे, हमारा भी अपमान करेंगे।
सवाल, सवाल सुन लीजिए सर, सर सवाल सुन लीजिए, सवाल सुन लीजिए प्रेम सर, ए,
पत्रकारों का अपमान करना कहीं से सही बात नहीं है।
देखिए प्रेम जी, आप बार बार नहीं नहीं, एक बात का जवाब मुझे देना है श्वेता जी।
सवाल सुन लीजिए, अनिरुद्ध जी सवाल कर लेने दीजिए सर, अनिरुद्ध जी
इन्होंने बार बार इस्लामिक आतंकवाद की बात की, इस्लाम आईएसआई नहीं नहीं, देखिए आपने देखा होगा कि जिस प्रकार के टेररिस्टों में कैंप चलते हैं, क्या शिक्षा देते हैं वो लोग, वो इन आतंकवादियों को क्या सिखाते हैं?
आप जी बिल्कुल, इन्होंने नहीं उठाया गया है सर मुद्दा। सर अमेरिका ने, अमेरिका ने सपोर्ट लिया था ना, पाकिस्तान का सपोर्ट लिया था ना।
वो सिखाते हैं कि तुम जाओगे, जब तुम जाओगे स्वर्ग में वहाँ बहत्तर हूरें मिलेंगी।
अनिरुद्ध जी, अनिरुद्ध जी डिस्कशन नहीं, नहीं, नहीं अनिरुद्ध जी, जी सर हमारे सवाल कुछ और है, हमारे सवाल है कि आखिरकार आतंकवाद पर बातचीत कब तक होती रहेगी, इसका एग्जीक्यूशन भी होना चाहिए।
ये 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 कौन सी शिक्षा है? ये इस्लाम की शिक्षा है।
सवाल इसलिए नहीं सर, सवाल इस सर सवाल इसलिए उठ रहा है, एक मिनट सवाल सुन लीजिए, सवाल सुन लीजिए, सवाल सुन लीजिए सर, क्या बात कर रहे हैं सर, केवल 370 का मसला नहीं है।
अरे हो रहा है ना, किया है ना, हमने संवैधानिक रूप से 370 को हटाकर जमीन के गड्ढे में गाड़ दिया, हमने छोड़ दिया आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई
एक तरफ
आपके लिए
का ये जो
डोनाल्ड trump कहते हैं,
आतंकवाद और 370 बराबर है।
सबसे बड़ा इरादे के साथ।
एक तरफ दत्ता साहब और अनिरुद्ध जी, दोनों से सवाल है सर
अरे एक अंतरराष्ट्रीय समस्या जी,
काय की अंतरराष्ट्रीय समस्या?
आतंकवाद के मुद्दे पर। अरे अनिरुद्ध जी सवाल तो सुन लीजिए,
आप इस देश के होकर इसको
अरे देश से बाहर से
क्या
अंतरराष्ट्रीय समस्या बता रहे हैं।
आयातित आतंकवादी है
अनिरुद्ध
आप
है यहाँ पे,
जी,
आप इस देश के पत्रकार हैं।
आप उसको
अरे
अरे आप इस
रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हैं।
सर सवाल सुन लीजिए।
देश के पत्रकार हैं क्या
आप
प्रेम जी एक मिनट, ए,
जो
आप आप गलत
एक मिनट, एक मिनट,
आप ये बोल रहे हैं कि ये
बातें ना करें,
एक मिनट प्रेम जी, प्रेम जी एक मिनट,
अंतर्राष्ट्रीय समस्या है, ये
आप
एक
भारत की
गलत बातें ना करें।
मिनट, प्रेम जी, प्रेम जी एक मिनट।
समस्या थी केवल, और हमने इसका संवैधानिक समाधान किया है।
अनिरुद्ध जी सवाल करने देंगे आप, सवाल रखने देंगे मुझे? आप दोनों से मेरा सवाल ये है, हमारा सवाल ये उठ रहा है कि आतंक, आतंकवाद पर आखिरकार बातें कब तक होंगी, सभी देश को साथ आना चाहिए, चलिए इस पर हो, लेकिन आतंकिस्तान, टेररिस्तान, हमारे विदेश मंत्री कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान से बातचीत करने से हमें कोई ऐतराज नहीं, हम आतंकिस्तान से बातचीत नहीं करना चाहते हैं, लेकिन डोनाल्ड trump की यहां दोहरी नीति देखने को मिल रही है। वो जब पाक के साथ बैठते हैं तो एक अलग रणनीति होती है, जब भारत के प्रधानमंत्री के साथ होते हैं तो अलग रणनीति होती है। आज जब यूएन में संबोधन देना है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तो हाफिज सईद पर कानूनी कार्रवाई करें, ये डोनाल्ड trump कहते हैं, और उसी हाफिज सईद के जो बैंक अकाउंट फ्रीज थे उसमें ढील दे दी जाती है। ये कैसे एक साथ कैसे चल सकता है सर? भारत तो अपने स्टैंड क्लियर कर रहा है, बातचीत और आतंकिस्तान दोनों साथ साथ नहीं चल सकते, हम आतंकिस्तान से बातचीत नहीं कर सकते, लेकिन trump की नीति को भारत को समझना होगा। भारत कहीं इस लड़ाई में अकेला तो नहीं है।
देखिए, भारत ने जिस प्रकार से, मैं फिर कह रहा हूं, कूटनीतिक और विदेश नीति रूप से अपने आप को पूरे विश्व में स्थापित किया है, मैं कहता हूं सबसे बड़ा सराहनीय काम किया है। और आज दुनिया के सारे देश क्या कह रहा है इमरान खान, इमरान खान कह रहा है कि यूनाइटेड नेशन मेरा सुन नहीं रहा।
लेकिन सर इसका जवाब नहीं है आपके पास, नहीं है दत्ता साहब, नहीं सर इसका जवाब आप नहीं दे रहे, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहा, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे।
सुनिए, यूनाइटेड नेशन मेरा सुन नहीं रहा, मैं तो ओआईसी में जाकर अपनी बात उठाऊंगा, क्योंकि मैं एक इस्लामिक देश हूं, इसलिए यूनाइटेड नेशन मेरा नहीं सुन रहा।
दोहरा चरित्र अमेरिका ने अपना रखा है, दोहरा चरित्र अमेरिका ने अपना रखा है।
यह शब्द क्यों बोलने पड़े इमरान खान
दत्ता साहब, दत्ता साहब,
एक सेकंड एक
को?
दत्ता साहब,
यह शब्द क्यों बोलने पड़े इमरान खान को?
सेकंड अनिरुद्ध जी, अनिरुद्ध जी एक सेकंड।
दत्ता साहब,
देखिए, अमेरिका अपने नीतियों के हिसाब से अपने बातें रखेंगे और भारत को भी अपनी नीतियों के हिसाब से अपने बातों को रखने की आवश्यकता है अंतर्राष्ट्रीय पटल पे, और सारे देश अपने अपने हितों को ध्यान में रखते हुए उस हिसाब से रणनीति तैयार करते हैं। अमेरिका को पता है कि अगर पूरा पाकिस्तान को पूरी तरह से अगर अलग थलग कर देंगे तो अफगानिस्तान पे जहां पे एक वैक्यूम तैयार हो रहा है वो कहीं ना कहीं पे दोबारा इंस्टेबिलिटी की तरफ जा सकता है, और इसलिए अमेरिका को लगता है कि थोड़ा सा पाकिस्तान को पुचकार के रखने आवश्यक है।
तो ये मान रहे ना सर, यही बात तो हम कह रहे हैं।
और वो नहीं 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 नहीं, और एक सेकेंड, और वो भारत के हित में भी है ये चीज, क्योंकि अफगानिस्तान में कहीं पे अगर इंस्टेबिलिटी, एक सेकेंड श्वेता जी मुझे कंप्लीट तो करने दीजिए ना, विदेश नीति को बहुत अच्छी तरह से जानता हूं मैं, सो सारे सारी चीजें मैं बहुत तथ्यों के आधार पे कहूंगा यहाँ पे।
अच्छा सर, भारत के हित में यह भी है कि हम हम अकेले लड़ाई लड़ सकते हैं। नहीं नहीं सर, बिल्कुल नहीं, ये आप जो बात कह रहे हैं इससे डिनाई नहीं किया जा रहा है।
मुझे कंप्लीट करने, मुझे कंप्लीट करने दीजिए, उसके बाद आप सवालों का बौछार कीजिए, कोई आपत्ति नहीं है।
जी जी।
सवाल यहाँ पे यह है कि जिस तरह का वैक्यूम वहां पे तैयार हुआ है अफगान पाकिस्तान कॉरिडोर पे और खास करके अफगानिस्तान पे, वहां पे कल को अगर दोबारा तालिबान की शासन अगर हो जाती है या फिर वहां अगर इंस्टेबिलिटी आ जाती है तो वो पूरे मध्य एशिया, सेंट्रल एशिया और भारत के लिए खतरनाक होगा ये चीज। अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी मतलब आतंकवाद बुरी तरह से फैलेगा पूरे इस पूरे एरिया में और भारत अछूत नहीं रहेगा। तो इसलिए पाकिस्तान को डंडा करने के साथ साथ कहीं ना कहीं पे थोड़ा सा आश्वासित करने की भी आवश्यकता है, क्योंकि अगर ये चीज अगर नहीं करेंगे, पाकिस्तान और चीन का जिस तरह का समीकरण बैठा हुआ है और जिस तरह का चीन का स्टेक है वहां पे ग्वादार को लेके और सीपेक को लेके, वो कहीं ना कहीं पे चीन पूरा चाहेगा कि इस पूरे एरिया में इंस्टेबिलिटी हो जाए, क्योंकि इंस्टेबिलिटी अगर होगा तो भारत कमजोर होगा, भारत अगर कमजोर होता है तो चीन की जो वर्चस्व है वो और ज्यादा बढ़ेगा।
कमजोर कैसे होगा सर? चलिए चलिए सम, जी जी समझ गए समझ गए।
तो इसलिए इस चीज को उस हिसाब से देखने की आवश्यकता है।
लेकिन सर, लेकिन सर एक तरफ जब सवाल पूछा जाता है डोनाल्ड trump से कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री खुद कबूल रहे हैं कि हमने आतंकियों को ट्रेनिंग दी, जिहादियों को ट्रेनिंग दी और इतने आतंकी फिराक में घुसपैठ की, तो वो कहते हैं भारत सक्षम है। एक तरफ डोनाल्ड trump ये कहते हैं कि हमें अपनी सीमा को सुरक्षित रखने के लिए हर कदम उठाना चाहिए, दूसरी तरफ वो कहते हैं आखिर ये आतंकियों के खिलाफ ही लड़ाई है, लेकिन वो कहते हैं भारत सक्षम है, वो निपट सकता है। गोपाल जी, इसमें आपकी राय चाहूंगी कि क्या यहाँ डोनाल्ड trump का दोहरा चेहरा नहीं दिख रहा है? भारत अकेले नजर नहीं आता है जब आप खुद बता देते हैं कि भारत सक्षम है इस लड़ाई में। जब पाकिस्तान की तरफ से आतंकियों की घुसपैठ की बात हो रही है, बालाकोट फिर से एक्टिवेट हो चुके हैं टेररिस्ट कैंप, ये खुद जनरल बिपिन रावत कह रहे हैं, उसके बाद trump का यह कहना कि भारत सक्षम है।
देखिए, सबसे पहले सभी को नमन, जय हिंद, जय भारत। जो आप कह रहे हैं, काफ़ी चर्चा हुई है इस विषय के ऊपर और आज थोड़ी देर के बाद में हमारे honourable prime minister general assembly में अपना लेक्चर देने वाले हैं, भाषण देने वाले हैं। डोनाल्ड trump और पाकिस्तान या अमेरिका, पाकिस्तान और चाइना की बात कर रहे हैं हम फिलहाल, तो पाकिस्तान के अंदर जो भी टेररिस्ट पैदा किए जा रहे हैं वो कैंप है, गढ़ है, आतंकवादियों को बढ़ावा देने वाला है और अब तक वो करता आया है। 1947 से लेकर के अब तक जो युद्ध हुए हैं उनको देख लीजिए, ये युद्ध नहीं लड़ सकता, भारत के साथ में किसी हालत में युद्ध नहीं लड़ सकता। यदि जब हम क्या नाम है इस्लामाबाद पहुंच चुके थे, दरवाजे से हमें वापस किया गया, उरी हमने ले लिया था, उरी का जो इलाका हमने ले लिया था उसको वापस कर दिया गया। 71 में 93,000 जो हमने कैदी बनाए थे उनको वापस कर दिया गया। पुरानी राज जो नीति हमारी रही है वो अब परिवर्तित हो चुकी है। नरेंद्र भाई मोदी जी prime minister होने के नाते पिछले पाँच साल के अंदर उन्होंने पूरे विश्व के अंदर भ्रमण करके अपने लोगों को आतंकवाद के खिलाफ अपने साथ या विश्व के साथ में वैश्विक रूप से जोड़ा है। उसके अलावा रही बात पाकिस्तान की कि पाकिस्तान को trump क्यों चाहते हैं, पहले से ये राजनीति रही है, नीति उनकी रही है कि यहाँ पे उकसाते रहिए, तैयारी कराते रहिए। जब पता चला सपोले को आप तैयार कराओगे, दूध पिलाओगे, सांप आपको डंक मारेगा, वही सितंबर 9/11 का हुआ अमेरिका के साथ। अभी स्थिति, क्योंकि नए इलेक्शन आने वाले हैं, आप समझिए बहुत बड़ी बात है कि trump दोबारा प्राइम या प्रेसिडेंट बनने के लिए तैयार है, तो उनको अपीजमेंट और ये साथ को लेके चलना पड़ेगा। कुछ दिन पहले आपने देखा होगा मीडिया में कि वो अफगानिस्तान से अमेरिका निकलने के लिए तैयार हो रहा था, फिर बीच में सामने बात आई कि नहीं नहीं नहीं, ये निकल जाएंगे तो तालिबान वहां बैठ जाएगा। ये तालिबान बैठता है, जिस प्रकार से हमारे आ, क्या नाम है शर्मा जी ने कहा है कि यदि वहां तालिबान बैठता तो पूरे इस एरिया के लिए, चाहे वो सेंट्रल एशिया हो या मिडिल ईस्ट हो या भारत हो, सारे ही उससे प्रभावित होंगे और इससे जो है विश्व के अंदर शांति स्थापित नहीं हो सकती। प्रधानमंत्री मोदी जी वसुधैव कुटुंबकम का रिश्ता पूरे विश्व के लिए लेकर के जा रहे हैं और बार-बार इस बात को कह रहे हैं, सबसे मिलते हैं, जितने बार भी विजिट उनकी हुई है, सारे नेताओं से, विश्व के नेताओं से हुई है, वो उसके ऊपर लेकर के चले। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो भी ये दोगलापन trump का है वो किसी न किसी नीति के तहत है, वो अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए है। और ये आ, मुझे उम्मीद है कि उसके बाद में शायद इसके अंदर परिवर्तन होगा।
प्रेम जी, आपसे जवाब लूंगी, तालिबान के इस मुद्दे पर भी जवाब लूंगी कि कहां तक ये जायज है या कहां तक सही है, क्या हम इस तरह की लड़ाई लड़ने में कितने सक्षम हैं, क्योंकि ये जो भी मिडिल ईस्ट और तालिबान के ग्रुप्स की बात हो रही है और यहाँ अमेरिका के रोल की बात हो रही है, इस पर जवाब आपसे लूंगी।
इंशाअल्लाह हम ये जंग लड़ेंगे।